नमस्कार, आप देख रहे हैं Rajpath TV के खास प्रोग्राम को, जहां हम आज आपसे बात करेंगे चुनाव को लेकर। जैसा आप सभी जानते हैं कि विधानसभा चुनाव 2022 बड़ी ही तेज़ी पे है और साथ ही आज 10 फरवरी है, तो चुनाव की जो मत डालने वाली जो प्रक्रिया थी वो सुबह से तैयार हो चुकी है। सभी मतदान कर रहे हैं, सभी कुछ ना कुछ मुद्दों को लेके अपना मत दे रहे हैं ताकि उन्हें भविष्य में कई सारी सुविधाएं हों। इसी को लेकर आज हमारे इस प्रोग्राम में हमारे साथ जुड़े हैं आचार्य शुक्ला जी, वरिष्ठ पत्रकार। इनसे जानेंगे चुनाव के इनके राय के बारे में। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
हम्म, अट्ठावन सीटों पर चुनाव हो रहा है। सपना जी, दो तीन दिनों से मैं मथुरा से लेकर के मुजफ्फरनगर तक घूम रहा हूँ। गांव में स्थिति ये है कि लोग एक प्रश्न पूछते हैं कि जो ये सब कुछ चल रहा है, अगर देखा जाए, चूंकि मेरी जन्मभूमि भी उत्तर प्रदेश है, बिल्हौर, कानपुर देहात, गत पाँच वर्षों से पहले देखते थे तो केवल दो घंटे तीन घंटे रात को बिजली आती थी।
जी।
शासन की व्यवस्था ये थी कि कहीं पर भी किसी प्रकार के कोई कुछ दिखाई नहीं पड़ता था। रात को कोई भी कन्या, कोई भी लड़की निकल नहीं सकती थी। जहाँ तक व्यवस्था थी बिजली की, पानी की और तमाम सी, उनमें भी बहुत कुछ नहीं था। लेकिन इन पाँच वर्षों में जो सबसे बड़ा अचीवमेंट हुआ है वो है राम मंदिर का। वो कहीं ना कहीं है कि इतने वर्षों से जिन लोगों ने देखा, जिनकी उम्र चालीस है, पचास है, उन्होंने देखा है बीस साल चालीस साल से किस प्रकार से ये सब झंझट होते, झगड़े होते थे, लड़ाई होती थी, आपस में मारपीट होती थी, किस प्रकार कर्फ्यू लगते थे, और ख़ासकर इस साइड पे उसका प्रभाव पड़ेगा।
जी।
मुझे लगता है क्योंकि सेंट्रल की सरकार और ये दोनों डबल इंजन की सरकार है, इसलिए वो किस प्रकार से उज्ज्वला योजना चलाई, किस प्रकार से अन्य अन्य योजनाएं हैं, किस प्रकार से प्रधानमंत्री योजनाएं हैं तमाम सी, उनका भी कहीं ना कहीं डायरेक्ट जो पैसा गया है उसका भी असर है। मुझे ये लगता है कि चाहे जितना कुछ भी कोई पार्टी कहे, लेकिन योगी जी को कुछ न कहीं कहीं न कहीं थोड़ा सा आ, निश्चित रूप से इसका फ़ायदा होगा।
मतलब आपका ये कहना है कि जो भी विकास हुए, लड़कियां पहले सेफ नहीं थी, अब वो सेफ है, रात में भी अकेली जा सकती हैं। पहले कहीं ना कहीं असुरक्षित महसूस करते थे उनके घर वाले भी, लेकिन जब से योगी सरकार आई है तब से लड़कियों को सुरक्षा मिली है। ऐसा आप कुछ कहना चाह रहे हैं?
मैं कहना ये चाह रहा हूँ कि व्यवस्थाएं किसी प्रकार की हो, उन व्यवस्थाओं में विकास हुआ है, उन व्यवस्थाओं को आगे ले गए हैं।
जी।
ये जिस प्रकार से छवि थी, हम कुछ भी कह लें कि सारी पार्टियां एक हो गई, सारा कुछ एक हो गया, लेकिन अगर ग्राउंड रियलिटी देखें, चूँकि मैं गांव में गया हूं, गांव में आज भी वो कहते हैं कि बाबा ने काम किया है, जो हमारी बच्चियां डरी हुई थीं आज वो स्वच्छंद घूम सकती हैं। हमें बिजली नहीं मिलती थी, रात को दो ढाई तीन घंटे के लिए बिजली आती थी तो हम अपने कैम वो लेकर के, अपना मोबाइल लेकर के वो भी चार्ज नहीं कर पाते थे और तमाम चीज़ें थीं, न पानी गर्म हो पाता था न कुछ हो पाता था, ये सब व्यवस्थाएं नहीं थीं, उसमें कुछ सुधार हुआ है। और मुझे ऐसा ल-, और वोटिंग का भी परसेंट दिखाई पड़ रहा है जो एक बजे तक मुझे जहाँ तक अभी विशेष कंफर्म तो नहीं, लेकिन चालीस से ऊपर वोटिंग हो चुकी है। अगर वोटिंग भी ज़्यादा होती है तो इसके मतलब योगी और मोदी के लिए लोग निकले हैं बाहर।
आपका कहने का मतलब है कि अभी तकरीबन चार बजे तक के अगर आपने प्रतिशत के आंकड़े देखे हैं तो इकतालीस चालीस फीसदी तक, अच्छा एक बजे तक के इन्होंने जो आंकड़े देखे हैं उनके
नहीं, एक बजे तक की मैं बता रहा हूँ, एक बजे तक की देखी चालीस परसेंट से ऊपर मुझे दिखाई, ऐसा मुझे लग रहा है कि चालीस अभी कंफर्म नहीं है, चालीस परसेंट तक है। अलग अलग है, शामली का अलग है, मुजफ्फरनगर का अलग है, वो मिला करके मुझे ऐसा लग रहा है चालीस परसेंट या पैंतीस से चालीस के बीच में है,
मतलब औसतन पैंतीस से चालीस तक के बीच है।
बीच में है। राम मंदिर की योजना, राम मंदिर का बहुत फर्क पड़ा है, इसका अनुशासन का, शासन का, व्यवस्थाओं का असर पड़ा है। दूसरे विश्वास एक ये है कि जो हमारे माफिया राज था और अन्य अन्य राज थे, उसमें भी कहीं ना कहीं फ़ायदा हुआ है, उसमें भी कहीं ना कहीं सिक्योरिटी मिली है, उसमें भी कहीं ना कहीं सुरक्षा मिली है और उस सुरक्षा के बूते ऐसा लग रहा। और अभी मैं ग्रेटर नोएडा, नोएडा भी होकर के आया हूँ, तो वहाँ पर भी जो जिससे भी माताओं बहनों से या किसी से पूछते हैं वो ये ज़रूर कहते हैं भाई हम किसको वोट देंगे नहीं बताएंगे, लेकिन मुझे ऐसा लगता है उनका ये कहना है कि हम तो विकास के नाम पे, काम के नाम पे वोट देंगे। तो काम किसका है? काम तो योगी का ही है। इसलिए योगी का सपा भी है, बसपा भी है, ये भी है, इसलिए कौन कहाँ क्या करेगा मुझे नहीं पता है, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे थोड़ी सी बढ़त दिखाई पड़ रही योगी के पक्ष में।
मतलब आपका ये कहना है, जैसे एक कहावत भी है, अंधों में कान्हा राजा, ऐसा एक कहावत है, लेकिन उन लोगों ने ऐसा कुछ नहीं किया। लेकिन योगी सरकार जब से आई है तब से काफ़ी चीज़ें सुधर गई हैं। बच्चियां खेल कूद में लें या फिर किसी भी आप डिपार्टमेंट में लें तो आजकल लड़कियां ही तरक्की कर रही हैं। पहले कहीं ना कहीं इन्हें दबाया जाता था, लेकिन जब से ये भाजपा सरकार आई है और ख़ास करके योगी सरकार आई है तब से इन्हें काफ़ी प्लेटफॉर्म्स मिल गए हैं एक तरीके से।
यूपी में पाँच साल में कोई दंगा नहीं हुआ, नहीं तो मैं खुद यूपी की मेरी जन्मभूमि है, यूपी में साल में दो महीने, दो महीने, तीन महीने बाद कहीं ना कहीं, और ख़ासकर इस इलाके में अलीगढ़ से, हाथरस से लेकर के खुर्जा से लेकर के यहाँ तक कभी ना कभी दंगे हो ही जाते थे, कर्फ्यू लग जाता था।
जी।
आप जानते हैं कर्फ्यू की पीड़ा क्या होती है, बाहर नहीं निकल सकते, घर नहीं जाते, एक डर का माहौल होता है और उस डर के माहौल में कैसे जीना होता है। बिजली समस्या, दंगा समस्या और पानी समस्या, सुरक्षा समस्या, इन सब में कहीं ना कहीं डेवलपमेंट हुई है और वो डेवलपमेंट लोग प्रैक्टिकल देख रहे हैं सामने, और जो प्रैक्टिकल देख रहे हैं तो नेचुरल है कि उसका प्रभाव तो पड़ेगा ही पड़ेगा वोट पे।
जी आ, मैं आपसे बस ये जानना चाहूँगी अब, क्योंकि हमारे पास समय थोड़ा कम है, तो आपसे बस ये बोलना चाहूँगी कि हमारे जितने भी जनता जनार्दन है और साथ ही जो हमारी सरकार है उनके लिए आप लास्ट क्या मैसेज देना चाहेंगे अपना एक?
मैं ये देना चाहता हूँ, मतदान करें, वोट करें, किसको कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, मुझे इससे कोई लेना देना नहीं। मतदान करें, क्योंकि आपका एक वोट सरकार बना सकता है, पाँच साल की पीड़ाओं को दूर कर सकता है, और आपका एक वोट, एक एक वोट आपका कहीं न कहीं जाकर के विकास के रास्ते में आगे पथ प्रशस्त कर सकता है। जैसे राजपथ न्यूज़ है, ऐसे पथ प्रशस्त करेगा, ऐसा मेरा विश्वास है, क्योंकि राजपथ न्यूज़ भी आपका जो ये कर रहे हैं, इससे भी बहुत अच्छा मैसेज जा रहा है और वही मैसेज मैं देना चाहता हूँ। वोटिंग जरूर करें, किसके लिए कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, काम के लिए करें, विकास के लिए करें, जिससे कि ये सरकार जो भी है वो सरकार काम कर सके।
बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका, आप हमारे साथ जुड़े और साथ ही आपने जनता को अपनी तरफ से स्पीच भी दिया और साथ ही उनसे ये भी कहा कि विकास की तरफ अपना मत दे, क्योंकि आपका एक मत कईयों के ज़िंदगी आगे जाके खुशहाल कर सकता है और बिगाड़ भी सकता है। तो अपने कीमती मत को वहाँ पे डालें जहाँ आपको लगता है कि आपका भविष्य संवर सकता है। इसी के साथ और भी बहुत सारी जानकारियाँ आपके पास लेके आते रहेंगे, तब तक देखते रहिए Rajpath TV, सबसे पहले भारत।
अब आप अपने पसंदीदा चैनल Rajpath TV को देख सकते हैं पसंदीदा ओटीटी प्लेटफॉर्म पर। Daily Hunt, Rock TV, MX Player, i2i, E-Baba, Vodafone TV, Jio TV, Jio Fiber Box, Paytm TV, IPTV Galaxy, Fastway, IPTV और ROKU TV पर।